नमस्ते गाइस, फाइनली आ चुका है बीआर रैंक का न्यू सीजन। और आप लोग सोच रहे होंगे मैं इतने दिन के बाद अब रैंक पुशिंग स्टार्ट कर रहा हूं, तो आप लोग गलत हो क्योंकि मैं ग्रैंड मास्टर अचीव कर चुका हूं। और आज की इस वीडियो में ग्रैंड मास्टर अचीव करने के लिए क्या कुछ क्या है, चलिए गेम में ही जाके सब कुछ देख लेते हैं। और अगर इस वीडियो में 50 लाइक्स क्रॉस हो जाते हैं तब मैं आप लोगों को ग्रैंड मास्टर अचीव करने के लिए ईजी स्टेप्स एंड पर्सनली मेरा सीक्रेट टिप्स भी शेयर कर दूंगा, जिससे आप लोगों का ईजिली ग्रैंड मास्टर लग जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं पहली मैच की तरफ। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 5 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे एक बंदा है जो बैठा हुआ था और पीछे की तरफ भी यहाँ पे एक बंदा है जोन के किनारे। तो यहाँ पे मैं जैसे जाता हूँ वो बंदा यहाँ पे बैठा हुआ था, इस बंदे को पूरा हेड में लॉक हो जाता है और इस बंदे को भी फिनिश करता हूँ रेड में। और ये बंदा होरिजलाइन था इस बंदे के पास और बंदा नहीं था भाई, बंदी था मिस्टी नाम का। तो इस बंदे को फिनिश करने के बाद, मतलब बंदे को फिनिश करने के बाद मैं यहाँ पे और एक थर्ड पार्टी हो रहा था, तो थर्ड पार्टी नहीं थर्ड पार्टी कर रहा हूँ मैं। और इस बंदे को भी नॉक करने के बाद इस बंदे के पास भी होरिजलाइन था यार, क्या बताऊँ मैं, पूरा गरेना फ्री में होरिजलाइन बेच रहा होगा। तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ जोन में, क्योंकि मेरे को जैसे भी करके बोया चाहिए था। और यहाँ पे दो बंदे फाइट कर रहे हैं, तो यहाँ पे थर्ड पार्टी करने के बाद मैं यहाँ पे किल निकाल लेता हूँ। चलिए जाते हैं। और इस बंदे गाड़ी से जैसे उड़ाता हूँ ये बंदा फिनिश हो जाता है और लास्ट बंदा था तो इस बंदे को रश करता हूँ क्योंकि ये लोग फाइट कर रहा था तो हेल्थ कम होगा, लेकिन ये बंदा पोर्टल से भाग जाता है। तो मैं मॉन्स्टर ट्रक से ही रहता हूँ क्योंकि मैं अगर मॉन्स्टर ट्रक में रहूँगा तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, मतलब मरने का चांसेस कम रहेगा। तो थोड़ी देर यहाँ पे वेट करता हूँ तो वो बंदा ऊपर से आ जाता है और यहाँ पे वो बंदा काफ़ी डैमेज दे देता है यार। इस बंदे के पास कोबरा MP40 था, तो ये बंदा तत्सुया था, तो पूरा डैमेज देने के लिए, पूरा रश करने के लिए पूरा मूड में था। तो इस बंदे को पूरा डैमेज देने के बाद ये बंदा भाग रहा था, लेकिन इस बंदे को पूरा मार दिया जैसे तैसे करके। और इसी के साथ 7 किल के साथ बोया हो चुका है, साथ में 40 के प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे तो सिर्फ 2 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे घर के ऊपर जाता हूँ क्योंकि घर के ऊपर जाऊंगा तो मारने का चांस ज्यादा रहेगा, मतलब मारने का। तो यहाँ पे जैसे जाता हूँ ये बंदा यहाँ पे बैठा हुआ रहता है, तो इस बंदे को पूरा डैमेज देता हूँ, ये बंदा मुझे भी डैमेज देता है, लेकिन मेरे पास ओडियन था तो ओडियन से आराम से मार देता हूँ। और एक बंदा नीचे से ऊपर आ जाता है क्योंकि ये बंदे को पता था कि मैं फाइट कर रहा था तो डैमेज हूँगा, लेकिन इस बंदे को आराम से फिनिश कर देता हूँ। और इसी के साथ 6 किल के साथ बोया हो चुका है, साथ में 40 के प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे जो कि सिर्फ 8 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे जैसे भी करके मुझे बोया चाहिए था तो इसलिए मैंने यहाँ पे कैंपिंग पूरा कर रहा था। और यहाँ पे होमर चला दिया, तो इसलिए मैंने ये ग्लोल लगा दिया क्योंकि होमर लगाऊंगा तो मतलब होमर लगेगा तो मुझे मैं मार ही नहीं पाऊंगा। तो ये बंदा पूरा रश कर रहा है मेरे को भी और मेरे को बहुत ज़्यादा ही डैमेज दे दिया है। और इस बंदे को भी जैसे मारता हूँ इसने सेंटेनियो लगा दिया, मतलब क्या था पता नहीं। और इस बंदे ने पूरा डैमेज नीचे से दिया और फिर से ये बंदा रश भी कर रहा है और इसने पूरा हेल्थ खत्म कर दिया, लेकिन इस बंदे को आराम से जैसे तैसे करके फिनिश कर देता हूँ मैं। और इसके साथ मेरा हेलमेट भी टूट चुका है और वेस्ट भी टूट चुका है। अब मैं यहाँ पे जैसे मॉन्स्टर ट्रक पे घूमता रहता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो ये वुकोंग बन के यहाँ पे क्या कर रहा था पता नहीं। तो इस बंदे को आराम से मैं गाड़ी से उड़ाने के बाद इस बंदे को पूरा M40 से भी डैमेज देता हूँ, लेकिन यहाँ पे ये बंदा ग्लोल लगा लेता है और जैसे मैं मॉन्स्टर ट्रक पे उड़ जाता हूँ ग्लोल फिर से टूट जाता है और इस बंदे ने फिर से ग्लोल लगा लिया भाई। अब क्या करूँगा पता नहीं, चलिए देखते हैं। और यहाँ पे मॉन्स्टर ट्रक से जैसे जाता हूँ मैं, वो बंदा यहाँ पे ओपन में घूम रहा रहता है, तो यहाँ पे जैसे कि जाता हूँ मैं आगे पीछे और ये बंदा पूरा जोन में घुमा रहता है मुझे। यहाँ पे मॉन्स्टर ट्रक से उड़ाना पड़ेगा, लेकिन नहीं तो मैं आगे आगे जाऊँगा तो मेरा बोया मिस हो सकता है, तो इसलिए मैं मॉन्स्टर ट्रक से निकलता ही नहीं। और यहाँ पे मैं इस बंदे को पूरा दिक्कत दिया रहता हूँ और ये बंदा पूरा फायर करता है मुझे। चलो देखते हैं क्या होता है।
ये बंदा फाइनली मेरे गाड़ी के आगे आ जाता है और इस बंदे को आराम से गाड़ी से उड़ा देता हूँ। और इसी के साथ 5 किल के साथ बोया हो चुका है, साथ में 39 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे चूंकि सिर्फ 15 बंदे बचे हुए हैं और पीछे से ये बंदा रश कर रहा रहता है, तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करने के बाद इस बंदे को पूरा डैमेज दे देता हूँ और साथ में ओडियन बन जाता हूँ, तो इस बंदे को आराम से मार देता हूँ मैं। मारने के बाद यहाँ पे और एक बंदा था पीछे, आप लोग देख ही सकते हो, थर्ड पार्टी कर रहा था, तो यहाँ पे वेट करता है, तो यहाँ पे पेड़ दिख रहा था भाई उस बंदे का, तो यहाँ पे जूम करके थोड़ा बहुत मारता हूँ, तो इस बंदे को भी फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद यहाँ पे जोन में आ जाता हूँ और जोन में आने के बाद मुझे छोड़ के सिर्फ 2 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे दोनों के दोनों कोवर में था। अगर आप लोग भी ऐसे ही रहो तो आप लोग प्लीज़ रश मत करना आगे आगे, क्योंकि अगर आप लोग रश करोगे तो थर्ड पार्टी आप पे ज़्यादा होगा, तो इसलिए आप लोग थोड़ी देर वेट करना जोन में, क्योंकि वो बंदे पहले ही मतलब ओपन में आ जाएंगे ना, तो आप लोग आराम से मार देना। जैसे मैं यहाँ पे थोड़ी देर सुपर मेडी लगाता हूँ, आप लोग देख सकते हो दोनों के दोनों आगे आ चुके हैं, तो आप लोग थर्ड पार्टी मुझे नहीं, इन दोनों को मैं कर सकता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ। ओके, एक बंदे ने इस बंदे को मार दिया आराम से। तो चलो यहाँ पे ये बंदा हील कर लेता है क्योंकि इस बंदे के साथ फाइट हो रहा था, तो आराम से इस बंदे को थर्ड पार्टी करके मैं फिनिश कर देता हूँ। और 7 किल के साथ फाइनली बोया हो चुका है 41 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 3 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही हार्ड लॉबी आ रहा था, तो इसलिए मेरा सिर्फ एक ही किल था। यहाँ पे क्या गन चला देता है पता नहीं यार, पूरा गाड़ी मतलब पूरा फायर ही फायर हो रखा था और इस बंदे ने पूरा डैमेज मतलब पूरा मेरा वेस्ट देख सकते हो और धीरे धीरे करके टूटता ही जा रहा था। लेकिन यहाँ पे नीचे से वो बंदा देखो पूरा रश करने के लिए मूड में है और मेरा पेड़ में फाइट कर रहा था ये बंदा, तो इस बंदे को पूरा हेड और बॉडी के साथ फिनिश मतलब फिनिश नहीं करता, डैमेज देता हूँ। और ये बंदा मुझसे बचने के लिए ट्राई करता है, इस बंदे को फाइनली सोनिया बना देता हूँ। सोनिया बनाने के बाद इस बंदे को भी फिनिश कर देता हूँ। और यहाँ पे थोड़ी देर हील करने के बाद जैसे ही थोड़ा सा आगे जाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे दोनों फाइट कर रहे रहते हैं, यहाँ पे थर्ड करने के लिए थर्ड पार्टी होने के लिए मैं आगे जाता हूँ। तो इस बंदे को जैसे एक बंदे को नॉक करता है मतलब फिनिश करता है, तो ये बंदा यहाँ पे नॉक था भाई, आराम से मैंने इस बंदे को मारने के बाद बोया निकाल चुका हूँ 3 किल और 34 का प्लस के साथ। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़कर सिर्फ 2 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे जो एक बंदा था ना वो बंदा मेरे फ्रेंड लिस्ट में था भाई। मैं बाद में जब वीडियो बना के बाद देख रहा हूँ तभी मुझे पता चल रहा है भाई ये बंदा मेरा फ्रेंड लिस्ट में था। और इस बंदे को जितना भी बुलाता हूँ आता नहीं। चलो गेम में जाते हैं और इस बंदे को जैसे गाड़ी से उड़ाता हूँ इस बंदे को फिनिश भी कर देता हूँ। और नाम देख सकते हो गोरी लॉब, आप लोगों ने पहले ही लॉबी में देख लिया होगा नाम भी। और यहाँ पे और लास्ट बंदा बचा हुआ था और इस बंदे को लॉन्चर से डैमेज देने के लिए ट्राई करता हूँ, लेकिन डैमेज मुझको ही लग जाता है भाई, क्या बताऊँ। और ये बंदा पूरा रश करने के लिए मूड में रहता है, तो इस बंदे को पूरा हेड दे देता हूँ थोड़ा बहुत, 58 या कितना का पड़ा पता नहीं। चलो इस बंदे को रश करते हैं, थोड़ी देर वेट भी करते हैं क्योंकि पेशेंस रखना पड़ेगा, नहीं तो अपना बोया निकल सकता है। आप लोग भी अंधाधुन रश मत कर देना, रश करोगे तो आप लोगों का फिनिश ही हो जाएगा। आराम से इस बंदे को मैं दिमाग चला के इस बंदे को गाड़ी से उड़ा देता हूँ और गाड़ी से उड़ाने के बाद इसका बैलेंस बिगड़ जाता है, तो इस बंदे को आराम से फिनिश कर देता हूँ और 4 किल के साथ 40 का प्लस भी मिल जाता है। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे सिर्फ 5 बंदे बचे हुए हैं और नीचे की तरफ जैसे बंदा था इस बंदे को पूरा डैमेज देता हूँ हेड के साथ और इस बंदे को बॉडी हेड के साथ ये बंदा भी फिनिश हो जाता है। फिनिश होने के बाद थोड़ी देर यहाँ पे वेट करता हूँ तो नीचे की तरफ और एक बंदा रहता है, तो वो बंदा रश करता है मुझे। रश करने के बाद इस बंदे को जैसे देता हूँ डैमेज, और वो बंदा भी मुझे डैमेज देने के लिए पूरा ट्राई करता है, लेकिन मैं था थोड़ा प्रो बंदा तो आराम से इस बंदे को फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद जोन निकलता हूँ, तो जैसे जोन निकलता हूँ नीचे से आगे से मतलब एक बंदा डैमेज दे रहा था मुझे, और ये बंदा जोन जाने के लिए दिक्कत दे रहा था। लेकिन यहाँ पे जो नया लॉन्चर था ना भाई बहुत अच्छा है यार, जब खुद को लगता है तो बहुत दिक्कत होता है, लेकिन किसी और को लगाते हो तो बहुत मजा आता है यार, क्योंकि बहुत डैमेज भी देता है और आपका वेस्ट भी तोड़ देता है वो बंदा। और जोन में आने के बाद यहाँ पे दो बंदे फाइट कर रहे थे और यहाँ पे गाड़ी से आराम से थर्ड पार्टी कर देता हूँ मैं। थर्ड पार्टी करने के बाद लास्ट बंदा बचा रहता है, तो इस बंदे को मारने के बाद आराम से बोया हो सकता है मेरा। तो चलो इस बंदे को मार पाते हैं या नहीं, चलिए देखते हैं। ओ भाई अगर और एक देर यहाँ पे रहता तो ये बंदा आराम से मुझे एम करके मार देता था। और यहाँ पे जैसे निकलता हूँ ये बंदे का मतलब दिमाग तो पूरा गाड़ी में मारने का रहता है, तो निकल के इस बंदे को आराम से हेड के साथ भी फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद मेरा इलाइट हीरोइक लग जाता है और साथ में 47 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 12 बंदे बचे हुए हैं। और यहाँ पे थोड़ी देर यहाँ पे आगे जाता ही रहता हूँ कि ये बंदा आगे आ जाता है और इस बंदे को आराम से फिनिश कर देता हूँ, क्योंकि भाई व्हीकल आप लोगों को लेना ही पड़ेगा इस जोन में, क्योंकि मतलब इस सीजन, क्योंकि आप लोग व्हीकल का मतलब रुतबा तो आप लोगों को पता ही होगा क्या हो रहा है। और इस बंदे को जैसे गाड़ी से तो किसी और को उड़ाता हूँ, लेकिन मारता किसी और को हूँ, लेकिन इस बंदे को भी आराम से मार देता हूँ मैं, और दोनों का किल भी आराम से मुझे मिल जाता है। और यहाँ पे जोन जाने के लिए जैसे ट्राई करता हूँ भाई जोन में मैं खुद फिनिश हो जाता हूँ, फिनिश नहीं होता भाई, होरिजलाइन था तो आराम से मैं ओडियन भी था मेरे पास, अगर आप लोग ओडियन लेते हो तो यही अच्छा रहता है भाई यार। और यहाँ पे होमर लगा देता हूँ मैं, क्योंकि ये दोनों पूरा गाड़ी से मुझे उड़ाने के लिए खुराक में था, लेकिन यहाँ पे जैसे गाड़ी वेट करता है मेरे पास, आप लोग भी ऐसे गाड़ी में उठ जाना अगर आप लोगों के पास गाड़ी नहीं है। और मैं यार क्या टीचर की तरह समझा रहा हूँ आप लोगों को, आप लोग ऐसे ही गाड़ी में उठे रहते होंगे और थोड़ी देर ऐसे ही गाड़ी में घूमते रहते हैं और यहाँ पे कोई भी नहीं मरता, तो यहाँ पे जोन श्रिंक हो जाता है, बहुत छोटा ही हो जाता है। और यहाँ पे क्या करूँगा क्या नहीं सोच नहीं पाया, तो मैं यहाँ पे उतर जाता हूँ। देखना आप लोग क्या करता हूँ मैं यहाँ पे उतर जाता हूँ। उतर देने के बाद मैं यहाँ सोचता हूँ यहाँ पे किल करूंगा मैं दोनों को आराम से थर्ड पार्टी करूंगा जैसे पहले करता था, लेकिन पता नहीं था भाई ये बंदा ऊपर से जैसे आएगा और ऐसे ही मार देगा, मुझे पता ही नहीं था। खैर बोया तो नहीं हुआ, लेकिन 36 का प्लस तो मिल ही चुका है। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 5 बंदे बचे हुए हैं और इस बंदे को पता नहीं कि मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ, मतलब पीछे हूँ। और ये बंदा जैसे आता है इस बंदे को पूरा डैमेज देता हूँ और ये बंदा क्लोज में आ जाता है, तो आराम से हेड लग जाता है इस बंदे को। और थोड़ी देर वेट करता हूँ तो और एक बंदा रश करता है, लेकिन मेरे पास पूरा डैमेज था, मतलब मेरे को बहुत डैमेज लगा हुआ था। तो थोड़ी देर पैक करके मैं यहाँ पे हील करने के लिए ट्राई करता हूँ और ये बंदा इधर से भी दिक्कत देता है और यहाँ पे ग्रेनेड करने के लिए ट्राई करता है, तो मैं यहाँ पे साइड हो जाता हूँ। साइड होने के बाद यहाँ पे आ जाता हूँ और आने के बाद यहाँ पे आराम से हील कर लेता हूँ। थोड़ी देर पीछे की साइड फिर से चला जाता हूँ क्योंकि यहाँ पे फाइट हो रहा था, तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ। और ये बंदा फाइट होने के बाद इस साइड जैसे आता है इस बंदे को बॉडी और हेड के साथ मतलब पूरा डैमेज देता हूँ। और ओडियन था मेरे पास तो आराम से इस बंदे को ओडियन के साथ ही फिनिश कर देता हूँ। और इस साइड से अगर जाऊँगा तो मैं पूरा नूब की तरह मर ही जाऊँगा 100%। तो आप लोग जब भी जाओ घूम के जाना भाई जोन में। और यहाँ पे लैंडमाइन लगा हुआ था तो पूरा डैमेज लग जाता है मुझे। और इस बंदे को टाइम चांस मिल जाता है मुझे रश करने के लिए, लेकिन मैं यहाँ पे हील कर लेता हूँ। हील करने के बाद जोन भी बहुत ज़्यादा ही काट रहा था, तो यहाँ पे जोन के आगे जैसे जाता हूँ तो यहाँ पे ये बंदा पैक करा रहता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर वेट करता हूँ, क्योंकि ये बंदा जैसे बाहर निकलेगा मैं आराम से इस बंदे को फिनिश कर दूंगा। यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ क्योंकि आगे आगे जाऊँगा तो आप लोगों को पता ही होगा थर्ड पार्टी मुझे ही होगा। चलो ग्रेनेड फेंक देता हूँ मैं, और यहाँ पे ग्रेनेड एक बाहर की साइड भी है, क्योंकि अगर ये बंदा बाहर निकलना चाहेगा तो इस बंदे को डैमेज पड़ जाएगा। लेकिन भाई मुझे डैमेज पड़ गया, लेकिन फिर भी किल तो नहीं मिल ही चुका है भाई। और ऊपर एक बंदा है जो सेंटिनियो लगा के नीचे आ चुका है, और नीचे आने के बाद इस बंदे को जैसे डैमेज देने के लिए ट्राई करता हूँ यार, इस बंदे को आराम से फिनिश कर देता है पहले ही। और इस बंदे को हेड लग जाता है 58 का, और ये बंदा पूरा हील करने के लिए ट्राई करता है। और शॉटगन था इस बंदे के पास, तो बच के रहना पड़ेगा। लेकिन इस बंदे को पूरा डैमेज दे चुका हूँ, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो चलो ये बंदा मुझे मतलब ग्रेनेड तो यही नहीं था, मतलब ग्लू मेल्टर था, तो इसमें ग्लू मेल्टर जैसे फेंकता हूँ ये बंदा रश करता है, लेकिन इसका गोली एक भी नहीं लगता। 7 किल के साथ बोया फाइनली हो चुका है और 46 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 2 बंदे बचे हुए हैं, और यहाँ पे पत्थर के ऊपर ही एक बंदा था और गाड़ी भी टूट गया साथ में। और इस बंदे को जैसे डैमेज देता हूँ ये सोचता है यहाँ पे मैं भाग चुका हूँ, और ये बंदा यहाँ पे हील करता है और पीछे में आके मैं आराम से इस बंदे को फिनिश कर देता हूँ। और लास्ट बंदा था, और लास्ट बंदा किधर है चलो ढूंढते हैं आगे जाके। और यहाँ पे जैसे गाड़ी में देखता हूँ ये बंदा यहाँ पे ऑफलाइन था भाई, एम करने को भी एम नहीं हो रहा मेरे साथ, तो इस बंदे का आराम से हेड भी फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद 7 किल के साथ बोया हो चुका है और 46 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे छोड़ के सिर्फ 6 बंदे बचे हुए हैं और ग्लोल के साथ एक बंदा है, और ये बंदा मॉन्स्टर ट्रक से रश करने के लिए ट्राई करता है, लेकिन यहाँ पे किल मेरा था भाई। मैं जैसे भी करके थर्ड पार्टी करने के बाद किल तो ले लूंगा मैं। और ये बंदा जैसे मॉन्स्टर ट्रक से उड़ाता है और इस बंदे को आराम से किल दे देता है, मतलब किल एक गोली लगाने के बाद किल ले लेता हूँ मैं। और इस बंदे का मॉन्स्टर ट्रक तोड़ने के बाद ये बंदा उतर जाता है नीचे, और मैं गाड़ी से उड़ाने के लिए ट्राई करता हूँ। और ये बंदा मेरा ग्लोल तोड़ने के लिए, मतलब मेरा गाड़ी तोड़ने के लिए पूरा ट्राई करता है, लेकिन तोड़ नहीं पाता। और नीचे की तरफ एक बंदा था, इस बंदे को आराम से गाड़ी से उड़ाने के बाद ये बंदा यहीं पे बैठा रहता है, तो आराम से हेड भी मार देता हूँ और इस बंदे को भी फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद यहाँ पे मुझे सिर्फ 2 बंदे बचे हुए हैं और यहाँ पे घूमता ही रहता हूँ क्योंकि ये दोनों फाइट कर रहे रहते हैं। और यहाँ पे थर्ड पार्टी करने के बाद दोनों का किल मुझे फाइनली चाहिए, मतलब जैसे भी करके चाहिए ही चाहिए। तो चलो यहाँ पे घुमा रहते हैं और देखते हैं ये दोनों का किल निकल पाता है या नहीं। इस बंदे को भी भाई थोड़ा सा मैं बच गया और साथ में ये बंदा भी उठ गया। और उठने के बाद कैसे किल निकालता हूँ आप लोग देखना जरूर। यहाँ पे मेरा गाड़ी टूटने वाला है, आप लोग देख ही सकते हो। और ये बंदा ग्लोल मतलब फाइनली गाड़ी तोड़ भी देता है। और पीछे से जैसे जाता हूँ इस बंदे को हेड और बॉडी के साथ इस बंदे को भी फिनिश कर देता हूँ। और एक किल तो निकल चुका है और एक किल के साथ मेरा बोया हो जाएगा तो बड़ा बहुत अच्छा ही होगा भाई, और क्या ये बताऊँ। और हील करता हूँ थोड़ी देर, और वो बंदा कुछ कर नहीं पाता क्योंकि क्रोनो था मेरे साथ। और इस बंदे को हेड और बॉडी के साथ पूरा फिनिश मतलब पूरा डैमेज दे देता हूँ भाई, रश कर देता हूँ मैं अंधाधुन क्योंकि डैमेज पूरा पड़ा हुआ था। और बॉडी थोड़ा बहुत देने के बाद 7 किल के साथ फाइनली बोया हो चुका है, 44 का प्लस भी। इस मैच की बात किया जाए तो मुझे जो कि सिर्फ एक बंदा बचा हुआ है और इस बंदे को जैसे मारता हूँ मेरा 4 स्टार फाइनली लग जाएगा। और नेक्स्ट एपिसोड में आप लोगों को सीधा ग्रैंड मास्टर तक की वीडियो दिखा दूंगा, क्योंकि भाई इतना ताकत नहीं है मेरा कि पूरा वीडियो आप लोगों को दिखा दूं। और आप लोग इतना लंबा वीडियो तो आप लोग देखने को कोई मन जाएगा भी नहीं। और फाइनली मेरा बोया हो चुका है और 4 स्टार के साथ मेरा बोया भी। और सॉरी गाइस वीडियो बहुत लेट आया है, लेकिन वीडियो थोड़ा सा भी पसंद लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर।
It's not a game, it's a rage thing.